सन 1985 में जब विधु विनोद चोपड़ा ने सस्पेंस थ्रिलर फिल्म खामोश बनाई तो उन्हें उस फिल्म को खरीदने के लिए और उसे डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिला। विनोद जी ने खुद अपने उद्योग से बॉम्बे के रीगल सिनेमा हॉल में फिल्म खामोश का एक प्रिंट रिलीज किए थे। फिर विधु विनोद चोपड़ा ने परिंदा फिल्म की कहानी और स्क्रिप्ट पर काम करना शुरू किया। फिल्म का मुख्य विषय अंडरवर्ल्ड था। विधु विनोद चोपड़ा निर्देशित परिंदा के मुख्य नायक किशन का किरदार सबसे पहले अमिताभ बच्चन को ऑफर किया गया था, लेकिन समय की कमी के चलते अमिताभ बच्चन ने इस ऑफर को उस समय ठुकरा दिया। तब विनोद चोपड़ा ने परिंदा की कहानी अनिल कपूर को विस्तार से सुनाई। अनिल कपूर उस समय सुभाष घाई के कर्मा फिल्म की शूटिंग पे बहुत बिजी थे। अनिल कपूर को किरदार पसंद आ गया पर छोटे भाई का, और वो फिल्म के लिए राजी हो गए। फिर विधु विनोद चोपड़ा बड़े भाई किशन के किरदार के लिए नसीरुद्दीन शाह के पास गए, लेकिन नसीरुद्दीन शाह ने भी इस किरदार को निभाने से इनकार कर दिया क्योंकि विनोद चोपड़ा के साथ काम ना करने में उनके कुछ अपने मुद्दे थे। तब ये किरदार सुरेश ओबेरॉय को ऑफर किया गया, लेकिन वहां से उन्हें कोई सकारात्मक या पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिली। फिर विनोद चोपड़ा ने nana Patekar से किशन की भूमिका निभाने का अनुरोध किया। भले ही नाना मान गए, लेकिन अनिल कपूर ने उस समय चोपड़ा जी को ये सलाह दी कि Nana Patekar उनके बड़े भाई के भूमिका में कतई नहीं जचेंगे। अनिल कपूर ने ही विनोद चोपड़ा को सुझाव दिया कि किशन का किरदार जैकी श्रॉफ को दिया जाना चाहिए, लेकिन किसी कारण से जैकी उस समय परिंदा में काम करने में कोई दिलचस्पी नहीं रखे। यहां तक उन्होंने विनोद चोपड़ा से मिलने में भी इनकार कर दिए। जब मामला बहुत जटिल हो गया तब विधु विनोद चोपड़ा अनिल कपूर को बड़े भाई किशन की भूमिका में शिफ्ट होने का प्रस्ताव दिए। वो कुमार गौरव को छोटे भाई के भूमिका में लेने का मन बनाए, लेकिन कुछ समय बाद उन्हें ये लगता है कि कुमार गौरव फिल्म के दूसरे पार्ट में एंग्री यंग मैन के लुक के लिए अनफिट है।
अंत में अनिल कपूर ने खुद जैकी श्रॉफ से अनुरोध किया और जैकी श्रॉफ अनिल कपूर के अनुरोध को नजरअंदाज नहीं कर सके। अंत में जैकी फिल्म परिंदा में किशन के रोल निभाने के लिए तैयार हो गए। जैकी श्रॉफ की सहमत होने के दूसरा कारण था आर डी बर्मन की धुन पर फिल्म का एक गीत जिसे अनिल कपूर पर फिल्माया जाना था। गीत जैकी को बहुत प्रभावित किया। जैकी के सहमति मिलने के बाद अनिल कपूर विनोद चोपड़ा से रिक्वेस्ट किए कि चोपड़ा जी अनिल कपूर को जितना पैसा मेहनताना के रूप में दे रहे हैं उतना पैसा जैकी श्रॉफ को भी उन्हें देना चाहिए। अनिल कपूर जानते थे कि जैकी श्रॉफ बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं और जैकी श्रॉफ ये नहीं चाहते हैं कि उनके बुरे वक्त का फायदा कोई भी उठाए, इसलिए अनिल कपूर ने चोपड़ा साहब से ये निवेदन किए थे। लेकिन शूटिंग के बीच में ही विधु विनोद चोपड़ा ने जैकी श्रॉफ को अपने आधी मेहनताना पर काम करने के लिए राजी करवा लिए। तब अनिल कपूर को इस बात का पता नहीं था। अनिल कपूर को इसका पता तब चला जब विधु विनोद चोपड़ा ने अनिल कपूर से भी कम पैसे में काम करने का प्रस्ताव रखे। विधु विनोद चोपड़ा अनिल कपूर को बताए कि जैकी श्रॉफ अपने मेहनताना के आधे पैसा में काम करने के लिए राजी हो गए तो अनिल कपूर को भी ये करना चाहिए। लेकिन अनिल कपूर इस मुद्दे पर समझौता करने के लिए तैयार नहीं हुए, क्योंकि उस समय उनके फिल्म तेजाब सुपरहिट हो चुकी थी और अनिल कपूर को यह भी पता चल गया था कि parinda movie के राइट्स बेचकर विधु विनोद चोपड़ा को एक मोटी रकम मिलने वाला है। बड़े सितारों के अपनी अपनी डेट्स और शूटिंग शेड्यूल को एडजस्ट करने और लोकेशन चयन में देरी के कारण फिल्म को शुरू होने में लगभग तीन साल लग गया। लेकिन शूटिंग शुरू होने के बाद फिल्म को पूरा होने में महज छियासठ दिन 66 डेज लगा। इस फिल्म के डायलॉग्स बेहद रफ थे। परिंदा 1989 में सेंसर बोर्ड से एडल्ट सर्टिफिकेट के साथ रिलीज हुई थी। इस फिल्म में मुख्य खलनायक या विलेन अन्ना का किरदार सबसे पहले अनुपम खेर को ऑफर किया गया था, लेकिन बाद में विनोद चोपड़ा ने अनुपम को फिल्म से हटा दिया। वजह थी कि उन्होंने अनुपम खेर से कहा कि अनुपम पहले भी इस तरह के किरदार निभा चुके हैं, लेकिन असली वजह तो ये थी कि विनोद चोपड़ा ने सोचा कि nana Patekar इस किरदार के लिए सही विकल्प है। फिल्म परिंदा Nana Patekar का कैरियर का भी एक टर्निंग पॉइंट या महत्वपूर्ण मोड़ था। परिंदा के तुरंत बाद Nana Patekar को फिल्म प्रहार में बतौर निर्देशक काम करने का ऑफर मिला। परिंदा जैकी श्रॉफ की बेहतरीन फिल्मों में से एक है। इस फिल्म के लिए उन्हें Filmfare best actor award से नवाजा गया था। 2008 में अपने फिल्म स्लैम डॉग मिलियनेयर के लिए ऑस्कर जीतने वाले जाने माने ब्रिटिश निर्देशक डैनी बॉयल ने एक इंटरव्यू में कहा कि परिंदा फिल्म देखने के बाद उन्हें बॉम्बे की झुग्गी झोपड़ी, चावल के जीवन और संस्कृति को बेहद ढंग से समझ में आया, जो फिल्म स्लैम डॉग मिलियनेयर की स्क्रिप्ट लिख लिखने में उनके लिए काफ़ी मददगार साबित हुआ। फिल्म परिंदा के सहायक निर्देशक या असिस्टेंट डायरेक्टर थे संजय लीला भंसाली। उन्होंने फिल्म का एक गाना प्यार के मोड़ पे का निर्देशन किया। विधु विनोद चोपड़ा को ये निर्देशन इतना पसंद आया कि उन्होंने अपने अगली फिल्म 1942 ए लव स्टोरी, जो 1996 में रिलीज हुई थी, उसके सभी गानों के निर्देशन की जिम्मेदारी संजय लीला भंसाली को सौंप दी। विधु विनोद चोपड़ा ने शुरुआत में वनराज भाटिया को परिंदा फिल्म के संगीत निर्देशक के रूप में लेना चाहते थे,
लेकिन बाद में उन्होंने अपना विचार बदल दिया और राहुल देव बर्मन को फिल्म के संगीत को निर्देशित करने की जिम्मेदारी दे दिए। परिंदा में केवल तीन गाने थे और राहुल देव बर्मन की धुन की जादू से तीनों गाने को हिंदी फिल्मी गानों की दुनिया में कल्ट क्लासिक गानों का दर्जा मिला। फिल्म परिंदा की कहानी और निर्माण ने हिंदी सिनेमा की दुनिया में एक बहुत बड़ा बदलाव लाया था। फिल्म परिंदा एक ट्रेंड सेटर फिल्म थी।